तो फ्रेंड नमस्कार, आज के वीडियो में लेकर आया हूँ Copyright kya hota hai। यूट्यूब पर Copyright सबसे ज़्यादा फॉलो किया जाता है। यूट्यूब की तरफ से बहुत स्ट्रिक्ट है फ्रेंड Copyright के बारे में। Copyright तीन तरह का होता है, Copyright Strike, Copyright claim और Copyright मोनेटाइजेशन शेयरिंग। तो तीनों क्या है इसके बारे में डिटेल में लेकर वीडियो आया हूँ। अगर आप यूट्यूब चलाते हैं, चाहे नए हो चाहे पुराने हो, आपको हर हाल में जानना चाहिए कि Copyright kya hota hai फ्रेंड। नहीं जाने के बाद में क्या होगा, साल भर दो साल बाद आपके चैनल डिलीट हो जाएंगे, आप लोग रोते रह जाएंगे। ऐसे ही हमेशा सीखो चैनल था जिसमें एक मिलियन सब्सक्राइबर, एक दो नहीं फ्रेंड, एक मिलियन सब्सक्राइबर थे। यूट्यूब ने चैनल को डिलीट कर दिया और बाद में रोते रह गए, तो बाद में वापस भी चैनल नहीं मिलता है। तो आप शुरू से जानेंगे Copyright Strike kya hai, Copyright claim kya hai, तो आप उसको फॉलो करेंगे तो आप लॉन्ग टर्म पैसा कमा सकते हैं यूट्यूब से। नहीं तो एक टाइम ऐसा आएगा डिलीट कर देगा, आपको सब कुछ हाथ खाली हो जाएगा। तो बताऊं आपको स्ट्राइक क्या होता है। जैसे एग्जांपल देता हूं आपको, ये मेरा मोबाइल है, ये मोबाइल मैंने कहाँ से ख़रीदा है, दुकान से ख़रीदा है। तो दुकान से ख़रीदा तो ये मोबाइल मेरा हुआ, इसमें मेरा अधिकार है। और कोई मेरे छीन के लेके जाएगा तो मैं क्या करूँगा, पुलिस में जाऊँगा, कंप्लेन करूँगा। कंप्लेन करूँगा तो उसको पकड़ के पुलिस लेके आएगी, जेल में भी डालेगी। ऐसा ही है Copyright Strike। स्ट्राइक में क्या होते हैं कि कोई किसी ने मूवी बनाया, मान लो करोड़ों लगा करबों लगा के मूवी बनता है, आप उठाकर अपने चैनल पर डाल दिया। चाहे किसी ने वेब सीरीज बनाया, किसी ने गाना बनाया, उठाकर अपने चैनल पर डाल दिए, तो उसको क्या मिला, जो व्यू आएगा आपको मिलेंगे पैसे, तो उसको क्या फ़ायदा तो है नहीं। तो ऐसा होता है चोरी। आपने समझो उसका चोरी किया गाना, चाहे मूवी चोरी करके अपने चैनल पर डाल दिया। अब क्या होगा, जिसका रहेगा मूवी रहेगा चाहे गाना रहेगा, वो आपको स्ट्राइक देगा यूट्यूब की तरफ से। जब स्ट्राइक आते हैं तो यूट्यूब उस वीडियो को डिलीट कर देता है और साथ-साथ आपके चैनल पे आपको मेल भी आते हैं कि 90 डेज़ के लिए स्ट्राइक लग गया आपके चैनल पे। अब क्या होता है स्ट्राइक, एक, एक चैनल पे तीन स्ट्राइक अगर आ गए तीन महीना के अंदर, 90 डेज़ के अंदर, तो चैनल को डिलीट टर्मिनेट कर दिया जाता है यूट्यूब की तरफ से हमेशा के लिए। तो उसमें आप क्या है, दूसरे के जब वीडियो डालेंगे तो मैनुअली आता है स्ट्राइक, ये डायरेक्ट नहीं आता है, वो आदमी भेजता है तो स्ट्राइक मिलते हैं आपको। तो तीन महीने में तीन स्ट्राइक आ गया तो चैनल डिलीट हो गया। दूसरा स्ट्राइक क्या होता है, Copyright claim। जैसे आप वीडियो अपलोड करते होंगे तो लिखता होगा Copyright claim, मतलब म्यूजिक वाले होते हैं, टी सीरीज हो गया चाहे जो भी म्यूजिक होंगे, तो फ्रेंड वो म्यूजिक वाले देते हैं Copyright claim। इससे क्या होता है, आपका वीडियो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ऐसा नहीं है कि आपका चैनल डिलीट हो जाएगा, ऐसा कुछ भी नहीं होता है Copyright claim में। उसमें क्या है, क्लेम का मतलब है उस वीडियो से जितने भी अर्निंग होंगे वो सारे अर्निंग चले जाएंगे उस चैनल वाले को, उस जो गाने वाले होगा, जो गाना बनाया होगा, गाया होगा, उसको चले जाएंगे। तो इसमें Copyright claim में क्या होता है, आप उस वीडियो से कोई फ़ायदा नहीं है, कुछ भी पैसा नहीं मिलेगा, वो चला जाएगा उस कंपनी को जिस कंपनी ने गाना बनाया है।
अब आ गया तीसरा, copyright मोनेटाइजेशन शेयरिंग। शेयरिंग में क्या होता है फ्रेंड कि जैसे सपोज करो कोई गाना बना के गाया हुआ है, गाना सब कुछ है, लेकिन आपने भी गाना गाया, सेम वही गाना गा दिया, चाहे छोटा सा धुन भी ले लिया उसमें गाने का, धुन भी ले लेंगे तब भी मोनेटाइजेशन शेयरिंग होता है। जब वो क्लेम करेगा आपको तो उसमें क्या होता है, उस वीडियो से जितने भी आपको अर्निंग होंगे, तो जैसे दस रुपया आया यूट्यूब की तरफ से तो यूट्यूब उधर ही डिवाइड करके पाँच रुपया उसको दे देगा, पाँच रुपया आपको दे देगा शेयरिंग वाले में। तो तीन तरह के स्ट्राइक हो गए, मोनेटाइजेशन Copyright Strike हो गया, Copyright claim हो गया, मोनेटाइजेशन शेयरिंग। ये तीन स्ट्राइक आते हैं जो बहुत ही आपको पालन करने चाहिए। अपने खुद की वीडियो बना के डालेंगे, लॉन्ग टर्म पैसा कमा सकते हैं। नहीं तो कोई फोटो भी यूज करेंगे, चाहे वीडियो यूज करेंगे, चाहे जो भी यूज करेंगे किसी का, तो एक दिन ऐसा आएगा कि स्ट्राइक आएगा, चैनल डिलीट हो जाएगा। तो कोशिश कीजिए खुद का आपका जो भी कंटेंट हो खुद का रहेगा तो हेडेक नहीं रहते हैं, लॉन्ग टर्म हमेशा के लिए यूट्यूब पर पैसा कमा सकते हैं उस वीडियो से। तो फ्रेंड वीडियो कैसा लगा, अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा और चैनल पर नया सब्सक्राइब कर लेंगे तो ऐसे ही आपको टेक्निकल वीडियो देखने को मिलते रहेंगे फ्रेंड। तो ओके फ्रेंड, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।